Hi everyone, welcome to Geeky Sheeky. Please channel को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना।
Because I am vengeance.
Hi guys, welcome to another episode of Geeky Sheeky. मैं नाम Abhineet Bhardwaj और आज हम बात करने जा रहे हैं dune फिल्म की, which is now available on HBO Max, जिसको आप VPN के थ्रू देख सकते हैं। चलिए फिर without wasting any time let's begin the show. दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि please do check out my vlogging channel Abhineet Diaries and my gaming channel Abhineet Plays. दोनों चैनल्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कॉर्नर में भी है। तो दोस्तों, फिल्म की शुरुआत होती है एक प्लैनेट से जिसका नाम है एरेकिस, जो कि एक डेजर्टेड प्लैनेट है। वहाँ पे सिर्फ रेत मिट्टी ही है एंड वहाँ पे सर्वाइव करना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन वहाँ के जो लोकलाइट्स हैं येमेन, वो काफ़ी टाइम से वहाँ पे रह रहे हैं, बहुत ही सालों से। एंड धीरे धीरे उन्होंने वहाँ पे रहना अडेप्ट कर लिया खुद को। और वहीं के जो लोकलाइट्स हैं फ्रेमेन, उन्होंने वहाँ पे रह रह के अडेप्ट कर लिया है। अडेप्शन की वजह से उनकी जो आंखों का कलर है वो भी ब्लू हो चुका है। खैर, अब इस प्लैनेट की खास बात ये है कि यहाँ पे एक स्पेशल काइंड ऑफ एक ड्रग है जिसको वहाँ पे स्पाइस कहा जाता है। वो एक नॉर्मल स्पाइस नहीं है, वो कोई सब्जी वब्जी में डालने वाला स्पाइस नहीं है। ये जो स्पाइस है एक ड्रग है जिसके थ्रू ह्यूमन लाइफ एक्सटेंड होती है, सुपर ह्यूमन एबिलिटीज़ मिलती है, बहुत ज़्यादा थिंकिंग लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, सुपर ह्यूमन लेवल थिंक कर सकते हैं एंड लाइट से भी ज़्यादा हम तेज़ ट्रैवल कर सकते हैं किसी भी प्लैनेट से। इंटरस्टेलर बहुत ज़्यादा यहाँ पर ट्रैवल किया जाता है बहुत फास्ट तरीके से। इसलिए जो स्पाइस की कीमत है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा है एंड हर कोई इसको लूटना चाहता है। अब फिल्म की शुरुआत होती है कि हम देखते हैं कि आज से बहुत सालों पहले हैरोकोनेंस नाम के एक जीव हैं जो कि इस प्लैनेट पे आए थे और उन्होंने उस स्पाइस को लूट लिया था। और फिर धीरे धीरे हैरोकोनेंस वहाँ पे और भी हार्वेस्टिंग करने लगे स्पाइस की एंड बहुत साल तक वहीं पर रहे। पर एक दिन सडनली 80 साल के बाद, 80 साल वहाँ पे राज करने के बाद एरेकिस पे वो वहाँ से चल दिए। अब सब लोग ये सोच रहे हैं कि सडनली ऐसा क्या हो गया कि हारकोनेंस यहाँ से उठ के चल दिए, कुछ ना कुछ तो इसके पीछे कारण है। खैर, आगे बढ़ते हैं। अब ईयर चल रहा है 10191 एंड प्लैनेट है क्लैडन, जहाँ पे हम देखते हैं हाउस ऑफ एट्रेडिस को। यहाँ पे हमारा फिल्म का हीरो timothee chalamet, जिसका इस फिल्म में नाम है पॉल। पॉल सो के उठता है एंड यहीं पे हम देखते हैं कि पॉल को बहुत सारे ड्रीम्स आया करते थे चैनी के, और चैनी का रोल यहाँ पे zendaya ने प्ले किया है। एंड यहीं पे वो बार बार एरेकिस के सपने देखता है एंड उसी के साथ वो चैनी के सपने देखता है, पर वो कुछ एक्सप्लेन नहीं कर पाता अपनी मदर को। वो बताता है कि मैं कुछ ड्रीम्स देख रहा हूँ, पर क्या है एग्जैक्टली वो मुझको समझ नहीं आ रहा है। पॉल काफ़ी ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो चुका है एरेकिस से और उसके बारे में जानते रहता है, उसके बारे में पढ़ते रहते हैं एंड वहीं पे वो जान पाता है कि कैसे फ्रेमेंस की जो आंखें हैं वो ब्लू कलर की हो चुकी हैं एंड आउटसाइडर्स का वहाँ पे सर्वाइव करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। तभी हम देखते हैं कि ऑस्कर आइजैक, जो कि पॉल के फादर है, जिसका इन फिल्म में नाम है लेटो, वो वहाँ के आर्मी जनरल है। उनको वहाँ पे उनके एम्परर से ऑर्डर मिलता है कि तुमको अपनी आर्मी, अपनी टीम को लेके पहुँचना है एरेकिस एंड उसके ऊपर कंट्रोल करना है, सिंस वहाँ से अब हैरोकन्स जा चुके हैं। एंड आपको बता दूं कि आर्करिस पे पहले हैरोकन्स का राज था, अब राज होगा आर्ट्रेडीज का। लेकिन उसी के साथ आर्ट्रेडीज और हैरोकन्स में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हैरोकन्स बहुत ज़्यादा ताकतवर है, उनके पास दुनिया भर का पैसा है, उसी के साथ साथ दोनों एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन हैं। खैर, यहाँ पे लेटो जो कि पॉल के फादर हैं, वो एक्सेप्ट करते हैं इस ऑफर को अपने एम्परर की तरफ से एंड कहते हैं ठीक है, हम एरेकस पे जाएंगे और उसके ऊपर कंट्रोल करेंगे। आगे हम ये देखते हैं कि पॉल यहाँ पे बात करते हैं डंकन से। डंकन जिसका रोल jason momoa ने प्ले किया है एंड वो यहाँ पे पॉल के अंकल है एंड वो बहुत बड़े स्वॉर्ड मास्टर हैं उस जगह के। वो वहाँ पे कहता है पॉल कि मैं भी अंकल आपके साथ जाना चाहता हूँ, मेरे पास कोई ड्रीम्स आते हैं, खतरनाक ड्रीम्स जिसमें मैंने देखा कि आप उसमें मर जाते हो। लेकिन डंकन कहता है ड्रीम्स ज़रूरी नहीं है कि सच हो, ड्रीम्स हो सकते हैं सिर्फ एक मजाक हो। खैर इस बात को सीरियसली मत लो एंड मैं तुमको अपने साथ लेके नहीं जा सकता। फिर पॉल अपने फादर से भी बात करता है, लेटो से, कहता है कि मैं वहाँ पे जाना चाहता हूँ डंकन अंकल के साथ, हो सकता है कुछ गड़बड़ों में, हो सकता है कुछ उनकी हेल्प कर पाऊँ। लेकिन यहाँ पे उसके फादर लेटो मना कर देते हैं, कहते हैं कि देखो तुम बहुत ज़्यादा ताकतवर हो, हमको तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी, हमको तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी हारकोनेन से फाइट करने में, इसलिए हम जाएंगे उस प्लानट पे, एरेकस पे जाएंगे, लेकिन कुछ दिनों के बाद, जब तक अंकल डंकन हमारे पूरा टेक ओवर कर लेंगे, फ्रेमन वगैरह से लड़ लेंगे एंड हमारे लिए हैबिटेबल उस जगह को बना लेंगे। अब सिंस यहाँ पे उसके अंकल डंकन निकल चुके हैं जो कि पॉल के मेंटोर भी थे, अब उनको मिलते हैं नए मेंटोर जो कि है गर्नी, जिसका रोल प्ले किया यहाँ पे जॉश ब्रॉलिन है। जॉश ब्रॉलिन वही जो कि थैनोस बने थे। खैर अब यहाँ पे होता ही है कि गर्नी यहाँ पे मास्टर्स ऑफ वेपन है एंड यहाँ पे ट्रेन करता है पॉल को एंड वो एक्सप्लेन करता है कि कैसे हारकोनेंस बहुत ज़्यादा ब्रूटल है, 80 साल से वो उन पर राज किया है एंड सडनली वो जा चुके हैं एंड पक्का इसके पीछे कोई ना कोई एक बहुत बड़ा कारण है एंड मैं चाहता हूँ तुम अपनी लाइफ को लेकर सीरियस हो जाओ क्योंकि हमको आगे लड़ना पड़ेगा। अब बढ़ते हैं गाइडी प्राइम की तरफ। इनका जो लीडर है, इनकी आर्मी का लीडर है, वो है रेबन, जिसका यहाँ पर रोल प्ले किया है डेव बटिस्टा ने। रेबन जाते हैं अपने अंकल के पास जो कि है अंकल बैरन व्लादिमीर हारकोनेन, जो कि सबसे ज़्यादा पावरफुल है पूरी दुनिया में एंड यहीं के राजा भी हैं। वो यहाँ पे उनसे बताता है कि हमारी जितनी भी शिप्स थी वो सारी की सारी आरके से आ चुकी है, पर ऐसा हमने क्यों किया। वो बहुत ज़्यादा गुस्से में पूछता है कि अंकल हम 80 साल तक वहाँ पे राज किए, पर सडनली आप एक दिन कहते हैं कि वहाँ से सब निकल पड़ो, ऐसा क्यों कहा आपने। यहाँ पे बैरन व्लादिमीर उसको बताता है दरअसल में आर्टरडेर हमारे बहुत बड़े दुश्मन है एंड मैं उनसे बहुत ज़्यादा नफरत करता हूँ एंड don't worry, ये सब कुछ एक पार्ट ऑफ प्लान है। तो बेसिकली हारकोनेंस जो एरेकस से निकले हैं ये जानबूझ के वहाँ से निकले हैं क्योंकि वो जानते थे हमारे बाद स्पाइस की यहाँ पे लूट करने के लिए या फिर टेक कंट्रोल करने के लिए उस प्लानट पे यहाँ पे आर्टरडेस आएंगे एंड इनको हम तभी हरा देंगे। आगे दोस्तों हम ये देखते हैं कि पॉल सो रहा है, उसका फिर से वही सपने आ रहे होते हैं चैनी यानी कि zendaya के एंड एरेकस के। तब इसकी मॉम आती है एंड कहती है कि तुम मेरे साथ चलो। वो उसको लेके जाती हैं गेयस हेलन मोहेम के पास जो कि एम्परर की ट्रूथ से है एंड बताती है कि मेरी टीचर रह चुकी है एंड जो जो तुमसे कहेंगी वो तुमको करना है एंड इनको तुमको अपने ड्रीम्स के बारे में बताना है। पॉल उनसे जाता है, एक लाइब्रेरी मिलता है एंड वो टीचर उससे कहती है एक ये बॉक्स है, इसमें अपना हाथ रखो एंड उसी के साथ उसकी गर्दन के पीछे एक नीडल लगा दिया, इसमें पॉइजन है एंड अगर पॉइजन चुभा या फिर वो नीडल चुभी तो इंस्टेंट डेथ होगी। वो कहती है कि आज मैं तुम्हारा टेस्ट लूँगी एंड टेस्ट में हम चेक करेंगे कि तुम्हें दर्द सहन करने की कितनी शक्ति है।
अगर तुम ज़रा सा भी हिले वगैरह, चीखे चिल्लाए, तो ये तभी नीडल तुम्हारे अंदर चल जाएगी और तुम मार जाओगे। ये बहुत ही खतरनाक टेस्ट होता है जिसमें उसकी ऑलमोस्ट जान निकल जाती है, पर फिर भी पॉल वहाँ पे डट के खड़ा रहता है और कुछ नहीं होने देता, ना चीखता है ना चिल्लाता है और दर्द चुपचाप सहन करते रहता है। जैसे उसका टेस्ट खत्म होता है वो ये कहती है कि अपने मुझे ड्रीम्स के बारे में बताओ, एंड पॉल उसको सब कुछ बताता है कि उसने ड्रीम्स में क्या देखा है, क्या चल रहा है। इस टेस्ट के ख़त्म हो जाने के बाद पॉल की मदर उसकी टीचर से मिलती है, गर्ल्स हेलन से, एंड वो बताती है कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ, मैं चाहती थी कि तुम्हारी बेटियाँ पैदा हो, तुम्हारी डॉटर्स हो, पर तुमने पॉल को जन्म दिया। अब मैं उम्मीद करती हूँ कि ये ज़िंदा रहे एंड अपनी पावर्स के उनको कंट्रोल करना सीख पाए, क्योंकि इसमें पावर्स बहुत ज़्यादा हैं एंड इसको कंट्रोल करना नहीं आता है। आगे दोस्तों हम ये देखते हैं कि हाउस एट्रेडिस शिफ्ट हो जाता है एरेकिस पे, एंड एरेकिस पे ऑलरेडी आर्मी मौजूद थी एट्रेडिस की, जिसने पूरा का पूरा टेक ओवर कर लिया था एंड कंट्रोल करना शुरू कर दिया था, एंड वो यहाँ पे स्वागत करता है सबका। आगे हम ये देखते हैं कि जो पॉल की मदर है वो यहाँ पे सुनती है कि सब लोग बोल रहे हैं लिजान अल गाइब, एंड पॉल यहाँ पे पूछते हैं कि इसका मतलब क्या है। उसकी मदर कहती है इसका मतलब ये है कि वो हमको अपना मसीहा मानते हैं, हम उनके लिए मसीहा हैं। एंड आगे हम ये देखते हैं कि पॉल की जो मदर थी वो अपने एक हाउस कीपर ढूंढती है, एंड हाउस कीपर उसको अपना क्रिस नाइफ उसको देती है एंड कहती है कि हमारे लिए बहुत सेक्रेड है, हम इसको बहुत पूजा करते हैं, इसको प्लीज़ संभाल के रखिए। उसके बाद फिर वो हाउस कीपर ये भी कहती है लिसन अल गायब, सेम कहती है कि आप और आपका बेटा यानी कि the mother and the son are the मसीहा, जो कि हमको प्रोटेक्ट करेंगे, जो कि हमको बचाएंगे, हम लोग आप ही के इंतज़ार करें इतने सालों से। आगे हम ये देखते हैं कि पॉल निकलता है सैर सपाटे में बहुत ही भीषण गर्मी में। वहीं पर उसकी एक लोकलाइट से मुलाकात होती है एंड वहीं का लोकलाइट जो कि फ्रेमन है वो बताता है कि दरअसल में ये जो एक एक पेड़ है ये है डेट पाम का पेड़, एंड एक एक पेड़ को यहाँ पे लगभग लगभग काफ़ी ज़्यादा पानी देना पड़ता है और इतना पानी देते हैं कि इतना 5 लोग इस पानी को ले सकते हैं। लेकिन फिर यहाँ पे पॉल कहता है तो don't you think कि इन पेड़ को हटा के हमको ये पानी आपस में बांट लेना चाहिए, क्योंकि पानी के यहाँ पे डेजर्ट में कमी है। पर वो कहता है नहीं, ये पेड़ सेक्रेड है, इनको प्रोटेक्ट करके रखना ज़रूरी है, इसने चाहे कितना ही पानी ले हमको इनको देना पड़ेगा। वहीं पे हम आगे देखते हैं कि पॉल को पता चलता है सैंड वॉर्म्स के बारे में, जो ये काफ़ी खतरनाक क्रिएचर्स हैं एंड 400 मीटर लंबे होते हैं वो। एंड एरेकिस इनसे बचने के लिए एक सैंड वॉक का एक डिफरेंट टाइप का एक वॉकिंग स्टाइल है, उसको यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। वो रिदमिक पैटर्न हटाते हैं एंड वो अपने जो पैटर्न उनका चलने को बड़ा अजीब होता है, जिसकी वजह से सैंड वॉर्म जो है वो अट्रैक्ट नहीं होते, उन पर हमला नहीं करते हैं। तो अगर आपको डेजर्ट में चलना है तो आपको इसी सैंड वॉक का इस्तेमाल करना होगा। वहीं पर उसको कुछ प्लांट्स और बुशेस के बारे में पता चलता है एंड तभी हम देखते हैं कि पीछे से एक इलेक्ट्रिक कीड़ा आता है जो कि हंटर सीकर था एंड उसको मारने की कोशिश करता है पॉल को, पर पॉल उसको तुरंत पकड़ लेता है, उसको रोक लेता है। अब जब ये बात ड्यूक लेटो को पता चलती है वो सब पे बहुत ज़्यादा चिल्लाता है एंड कहता है कि ढूंढो और जितने भी स्पाइस थे जिन्होंने जो भी मौजूद है हैरोकनन के, और आगे हम पे हमला कर सकते हैं। दरअसल में एक हैरोकनन का स्पाई था जो दीवार के अंदर चिना हुआ था, जिसने हमला करने की कोशिश करी थी, खैर उसको पकड़ लिया गया था। अब देखते हैं हम दोस्तों हेलेन।
हेलन जाके मिलती है बैरन व्लादिमीर से एंड कहती है कि तुमको एट्रिडिस पे हमला करना चाहिए, लेकिन उसके बेटे और उसकी माँ को मत मारना, यानी कि पॉल और उसकी माँ को मत मारना, as they are under my protection. Baron कहता है ठीक है, मैं उनको नहीं मारूंगा, लेकिन बैरन से उसे झूठ कहा था एंड वो अपने एडवाइज़र से कहते हैं कि उन पर हमला करना। तो हेलन जो थी वो भी किसी की सगी नहीं थी, वो भी सिर्फ अपने मतलब के लिए पॉल और उसकी माँ से बात किया करती थी। अब आगे एक मीटिंग में ड्यूक लेटो अपनी टीम से पूछते हैं कि सिचुएशन क्या है मशीन्स की जो कि हारकरन छोड़ के गए हैं। वहीं पे जो उसकी टीम थी वो बताती है कि जो मशीन्स की जो हार्वेस्टिंग मशीन्स है इनकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, ये ना के बराबर ही काम करती है। और हम तभी देखते हैं कि पीछे से फाइनली आता है डंकन एंड डंकन पॉल से मिलता है। पॉल काफ़ी खुश होता है। अब डंकन यहाँ भी अपनी पूरी सिचुएशन बताता है, कहता है कि मैं 4 हफ्ते एक डेजर्ट में फंसा रहा था फ्रेमेंस के साथ, एंड जो फ्रेमेंस की सेना है ये मिलियंस में है, जो तुम्हारा एस्टिमेशन था कि थाउजेंड्स में है वो गलत है, ये मिलियंस में सेना है एंड ये काफ़ी अच्छी तरीके से लड़ते हैं। फ्रेमेंस की कम्युनिटी है, इसका नाम है सीज, और सीज का लीडर था स्टिल गार्ड, वो डंकन के साथ आया था। स्टिल गार्ड इन लोगों को पसंद नहीं करता, इनफैक्ट वो किसी को भी पसंद नहीं करता। वो कहता है ये हमारा इलाका है, ये हमारा डेजर्ट है, इसको तुम हम तक ही सौंपो। एंड ड्यूक लेटो कहते हैं कि बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, मैं तुम्हारी कैसे मदद कर सकता हूँ, मैं जब तक यहाँ पे हूँ मैं मेक श्योर करूँगा कि तुम लोगों को जो यहाँ के लोकलाइट्स हैं फ्रेमेंस, उनको कुछ भी दुख ना हो, उनको कोई भी तकलीफ ना हो। लेकिन स्टिल गार्ड बस यही कहता है जो भी तुमको यहाँ से लेना है, जो भी स्पाइस वगैरह लेना है वो ले और यहाँ से जाओ और दोबारा कभी मत आना। और जब स्टिल गार्ड वहाँ से निकल रहा होता है अपनी बात कह के, वो पॉल की तरफ मुड़ता है एंड कहता है मैं जानता हूँ तुम कौन हो। मतलब अब शायद ऐसी बात है कि पॉल को खुद के ऊपर अपने यकीन नहीं है, पर बाकी सब लोग उसमें विश्वास रखते हैं कि यही हमारा मसीहा है और यही हमको प्रोटेक्ट करके रखेगा। डंकन जब इतने हफ्ते फ्रेमेंस के साथ रहा था तो उसको कुछ वहाँ के गिफ्ट्स या फिर वहाँ के कुछ लोकल वेपन्स मिले थे जो कि काफ़ी हाईटेक थे। अब यहाँ पे डंकन पॉल को एक पैरा कंपास देते हैं। वो बताते हैं कि यहाँ पे नॉर्मल जो ऑर्डिनरी कंपास है वो काम नहीं करते, क्योंकि यहाँ के मून में भी मैग्नेटिक फील्ड है। उसके बाद यहाँ पे कुछ और वेपन्स भी होते हैं, सैंड कंपैक्टर वगैरह। खैर आर्टिडिस की जो टीम है वो पूरा हार्वेस्टिंग शुरू करती है एंड उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ लोग भी जुड़े हैं हाउस आर्टिडिस, यानी कि यहाँ पे पॉल है, उसके डैड ड्यूक लेटो है एंड पूरी टीम है जो कि जाके मिलते हैं डॉक्टर लाइट केनिस से। दरअसल जो डॉक्टर लाइट केनिस है ये इंपीरियल इकोलॉजिस्ट है एंड ये एरेकिस की ही लोकलाइट है। ऑल्सो ये चैनी की भी मदर है। वो यहाँ पे सबसे कहती है कि जो आप लोगों ने सूट पहने आपको डेजर्ट में सर्वाइव करने में मदद करेंगे। एंड तभी फिर वो पॉल को देखती है एंड यहाँ पे हम देखते हैं कि पॉल ने जो सूट था परफेक्ट तरीके से पहना हुआ है, बाकी सब तो एमेचर्स थे लेकिन पॉल ने काफ़ी अच्छे तरीके से पहना है। तो यहाँ पे डॉक्टर लाइट केनिस पूछती है कि क्या तुमने पहले भी पहने हुए है, क्या तुम यहाँ पे पहले भी आ चुके हो? लेकिन यहाँ पे पॉल कहता है ना ये मेरा फर्स्ट टाइम है। खैर यहाँ पर डॉक्टर लाइट कैनिस पॉल से काफ़ी इंप्रेस्ड है। आगे पहुँचते हैं और डेजर्ट के मिड में, जहाँ पे हम देखते हैं कि उनकी एक हार्वेस्टिंग मशीन है और उस स्पाइस को हार्वेस्ट करना शुरू कर रहे हैं एंड सब लोग उसको देख रहे हैं कैसे हार्वेस्टिंग की जाती है। उसी के साथ यहाँ पे कुछ और भी उनकी मशीनरीज हैं, कुछ और भी ड्रोन्स टाइप हैं जो कि यहाँ पे पता कर सकते हैं कोई खतरा तो नहीं है, यहाँ पे कोई आसपास सैंड वॉर्म तो नहीं घूम रहे, क्योंकि सैंड वॉर्म घूम रहा होगा तो वहाँ से वो निकल पड़ेंगे, क्योंकि सैंड वॉर्म 400 मीटर लंबे होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था। लेकिन तभी हम देखते हैं कि उसी डेजर्ट में एक सैंड वॉर्म बढ़ता है उनकी हार्वेस्टिंग मशीन की तरफ। अब होता ये है कि सैंड वॉर्म जैसे आ रहा होता है हार्वेस्टिंग मशीन की तरफ, हार्वेस्टिंग मशीन को एक एयरक्राफ्ट कैरियर उड़ा के लेके जाने वाला था, लेकिन वो टूट जाता है, वो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता। तो यहाँ पे तभी ड्यूक लेटो यहाँ पे एक इमीडिएट एक्शन लेता है, कहता है कि हमको स्पाइस की ज़रूरत नहीं है, मुझे अपने लोगों को बचाना है। और अपने जिस एयरक्राफ्ट में थे उनको नीचे लेके जाते हैं एंड पॉल फर्स्ट टाइम नीचे डेजर्ट पर उतरता है एंड वो अपने हाथ में थोड़ा सा रेत भी उठाता है जिसमें उसको स्पाइस दिखता है एंड थोड़ा वियर्ड फील करता है। खैर यहाँ पे लगातार काम शुरू होता है कि जितने भी लोग हार्वेस्टिंग करने के लिए पहुँचे थे उनको वापस प्लेन में बैठाया जाए एंड वहाँ से निकला जाए ताकि सैंड वॉर्म उन पर हमला ना कर सके। अब होता है कि सैंड वॉर्म धीरे धीरे जल्दी जल्दी आगे बढ़ने लगता है। पॉल इस बात का ध्यान नहीं देता, वो ज़मीन पर बैठ जाता है, वो नील डाउन कर लेता है। उसका बिल्कुल ध्यान नहीं कि पीछे सैंड वॉर्म आ रहा है, उसको खा सकता है, उसको मार सकता है। लेकिन तभी हम देखते हैं गर्नी आता है एंड किस तरीके से वहाँ से पॉल को बचा के लेके चल जाता है उसी एरोप्लेन में। एंड वहाँ पे उसके फादर ड्यूक लेटो उस पर काफ़ी ज़्यादा डांटते हैं, उसको काफ़ी चिल्लाते हैं कि तुमको कोई आइडिया भी तुमने यहाँ पे क्या किया, क्या हो सकता था अगर तुम नीचे रह जाते तो, तुम्हारी वजह से कितने लोगों की जान यहाँ पे खतरे में थी। अब इसके बाद होता ये है कि पॉल का जब डॉक्टर इलाज करता है, उसको चेक करता है, तो पॉल यहाँ पे बताता है कि उसको थोड़ा अजीब अजीब फील होने लग गया था। तो यहाँ पर डॉक्टर कहते हैं वैसे तुम ठीक हो, लेकिन जो भी तुमको अजीब फील हो रहा था ये घबराने वाली बात नहीं है, सिर्फ सब कुछ स्पाइस की वजह से हुआ है। लेकिन उसके जाने के बाद, डॉक्टर के जाने के बाद वो अपनी मदर जेसिका को बताता है कि दरअसल में ये जब सब कुछ हो रहा था, हम डेजर्ट में थे, तो मुझे एक विजन दिखा था। विजन में मैंने ये देखा कि मैंने चैनी का पीछा किया, उस लड़की का पीछा किया, हम दोनों के बीच में किस हुआ, लेकिन मुझे मार डालती है उसी क्रिस नाइफ के थ्रू, जो ये क्रिस नाइफ यहाँ पे कुछ देर पहले या फिर जितने भी यहाँ पे जितने भी लोकलाइट्स वहाँ के फ्रेमेन उनके पास होता है। और फिर वो ये भी बताता है कि मैंने एक और बच्चे को देखा था आपकी गोद में। और पॉल फिर अपनी मदर को बताता है कि मैं जानता हूँ कि आप प्रेग्नेंट हो। और जब ये बात उसकी मदर को पता चलती है तो थोड़ा शॉकिंग फील करती है कि इसको कैसे पता चला। उसकी मदर भी कहती है you can't know that, but Paul को यहाँ पे सब कुछ पता है। तो पॉल में कुछ दिव्य शक्तियाँ हैं। और पॉल की मदर ये बताती है कि अभी सिर्फ कुछ हफ्ते ही हुए हैं, तुमको कैसे पता चल रहा है सब कुछ। आगे हम बढ़ते हैं सेलुसा स्कैंडियस पे, जो कि एक इंपीरियल आर्मी प्लैनेट है। यहाँ पे हम देखते हैं एम्परर की आर्मी को। अब यहाँ पे पीटर कहते हैं, पीटर वही है जो एडवाइज़र है बैरन का। फिलहाल हमको अभी के लिए आपकी आर्मी की ज़रूरत नहीं है, जब होगी तो हम आपको पता कर देंगे, हम आपको बता देंगे। पॉल की मदर जेसिका जाके मिलती है अपने हस्बैंड ड्यूक लेटो से। यहाँ पे ड्यूक लेटो कहते हैं कि पॉल में कुछ बदलाव नज़र आ रहा है काफ़ी दिनों से, मोर स्पेसिफिकली जब से वो हेलेन से मिले।
तो मैं चाहता हूँ कि तुम उसका ध्यान रखो, उसको बिल्कुल ठीक रहे, सब कुछ ठीक रहे। एंड यहाँ पे जेसिका वादा करती है कि don't worry, वो ठीक है, मैं हूँ, सब कुछ ठीक रहेगा। आगे हम ये देखते हैं कि डॉक्टर पॉल को दवाइयाँ देके जाता है ताकि उसके ऊपर जो इतना भी स्पाइस का रिएक्शन वगैरह जो उसको वियर्ड फील हो रहा था वो ठीक हो जाए। दवाइयाँ लेने के बाद वो सो जाता है। वहीं पे हम बात करते हैं ड्यूक और उसकी वाइफ की। तो यहाँ पे ड्यूक भी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। वो कहता है कि मुझे तुमसे शादी कर लेनी चाहिए थी। तो उसका मतलब ये हुआ कि लेडी जेसिका और ड्यूक लेटो की शादी नहीं हुई है। आगे हम देखते हैं कि गार्ड्स पे कोई हमला करके आगे बढ़ता है। इसी दौरान रात को ड्यूक की नींद खुलती है। वो उठता है, देखता है कि वहीं पे जो काम किया करती थी औरत वो मर चुकी है। और यहीं पे देखता है कि पूरे पूरे एरिया की उनकी लाइट और सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है, सब कुछ खत्म है। तभी हम देखते हैं कि पीछे से कोई उसके इंजेक्शन के थ्रू उसके ऊपर हमला करता है एंड यहाँ पे ड्यूक लेटो पैरालाइज हो जाता है। एंड यहाँ पे हमको पता चलता है इसने हमला किया यह है डॉक्टर वेलिंगटन, ये वही डॉक्टर जो इनका सगा था, जो कि उनके फैमिली डॉक्टर था और इसने पॉल का इलाज भी किया था। आगे हम ये देखते हैं कि गार्ड जल्दी से गर्नी के पास पहुंचता है और पूरी सिचुएशन के बारे में बताता है। गार्ड, गर्नी एंड पूरी पूरी टीम यहाँ पर तैयार होती है एंड बाहर मूव आउट करते हैं तो देखते हैं सामने से बहुत सारी एयरशिप्स आई हुई हैं। बैरन और उसकी आर्मी आती है एंड हर जगह डिस्ट्रक्शन शुरू हो जाती है। भयंकर मिसाइल, भयंकर मार काट, बहुत भयंकर लड़ाई होती है यहाँ पे। ऑन the other hand हम ये देखते हैं कि यहाँ पे ड्यूक लेटो और डॉक्टर के बीच में एक बात होती है। डॉक्टर कहते हैं मुझे माफ़ करना पर ये मुझे जानबूझ के करना पड़ा। एक्चुअली सिचुएशन ये है कि बैरन ने मेरी वाइफ को किडनैप कर रखा है अपने पास एंड अगर मैं तुमको नहीं सौंपा तो मेरी वाइफ को मार डालेंगे। एंड तभी हम ये देखते हैं कि ड्यूक की उंगली से वो एक रिंग निकाल लेता है एंड कहते हैं पॉल के लिए। और उसके बाद फिर वो ये कहते हैं कि जो तुम्हारा पेग टूथ है, जो तुम्हारा दांत है, मैं उसको रिप्लेस कर दूंगा दूसरे दांत से एंड जितने लोगों को तुम काट सकते हो उतने लोगों को काटना, क्योंकि इस दांत के थ्रू बहुत लोग मारे भी जाएंगे एंड कोशिश करना कि इसके थ्रू बैरन भी मारा जाए। The harder you will bite the more people will die. यहाँ पे डंकन भी बहुत अच्छे से मुकाबला करता है सबका, बहुत तगड़ी लड़ाई लड़ता है। वहाँ पे एरोप्लेन में बैठ के यहाँ से भागने की भी कोशिश करता है लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता, नाकाम होता है। वहाँ पे हम ये देखते हैं कि जब यहाँ पे डंकन पॉल के रूम में पहुँचता है वो देखते हैं वहाँ पे वो नहीं है। हम देखते हैं कि पॉल और उसकी मदर को एक एयरशिप में फिर एरोप्लेन में किडनैप करके रखा हुआ है। एंड यहाँ पे प्लान ये चल रहा है कि उनको डेजर्ट में फेंक देंगे जहाँ पे सैंड वॉर्म उसको खा जाएगा। वहीं पे उनमें से एक ने कहता है कि इसकी माँ को तो मैं अपने पास रख लूँगा और उसको नीचे गिरा देंगे बच्चे को। लेकिन पॉल कहता है मेरी माँ को टच करने की सोचना भी मत एंड तभी उसको थप्पड़ मारता है। लेकिन तभी उसकी माँ उसको इशारा करती है कि तुमको याद है जो तुम्हारे पावर्स हैं कि हम माइंड मैनिपुलेशन के थ्रू, हम बातचीत करके, हम माइंड मैनिपुलेशन के थ्रू लोगों से कुछ भी करवा सकते हैं। एंड यहाँ पे पॉल माइंड मैनिपुलेट करता है, वो जो बोलता है सामने वाले उसकी सुनता है। पॉल की माँ का जो मुंह बांध रखा था उसको खोलता है, अपने हाथ वाथ खुलवाता है, अपने गार्ड्स को मरवा देता है सारे के सारे। एंड इस तरीके से सारे के सारे गार्ड्स को वो मरवा देते हैं सिर्फ अपने बोलने की वजह से। पॉल और उसकी माँ नीचे उतरते हैं एंड वहाँ से भागते हैं, देखते हैं अपने एरिया की तरफ जो कि अब टोटली डिस्ट्रॉयड हो चुका है, आग लग रही है, सब कुछ खत्म है। अब उनके पास और कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो डिसाइड करते हैं हम वापस डेजर्ट की तरफ बढ़ते हैं।
वहीं पे हम बात करें ड्यूक लेटो की, तो वो कम्प्लीटली नेकेड है, उसने कुछ भी नहीं पहन रखा है, उसने कपड़े उतारे हुए हैं और पैरालाइज्ड है कम्प्लीटली। एंड उसके सामने बैरन बैठ के बहुत सारा खाना खा रहा है। एंड बैरन कहता है you have a wonderful kitchen cousin. आगे हम ये देखते हैं कि एक जगह पे जेसिका ने और पॉल ने एक टेंट लगा लिया डेजर्ट में एंड वहीं पर उनको डॉक्टर ये का एक मैसेज मिलता है जिसमें वो अपनी पूरी सिचुएशन बताता है कि मैंने क्या किया, ऐसा क्यों किया। एंड उसी के साथ वो ये भी बताता है कि जो ड्यूक लेटो की जो रिंग थी वो पॉल के लिए उसने बचा कर अपने रख ली है। अब बात करें डॉक्टर ये की, तो डॉक्टर ये बैरन से कहता है कि देखो जो तुमने मुझसे कहा था मैं तुम्हारा काम किया, अब मैं मेरी बीवी तक मुझे पहुंचा दूँ। एंड बैरन देखते हैं कि बैरन दरअसल यहाँ पे डॉक्टर ये से कहते हैं कि तुम दोनों बहुत ही जल्दी एक साथ होने वाले हो। एंड तभी वो डॉक्टर ये को मार देता है। इसका मतलब ये हुआ कि बैरन ने झूठा वादा किया था एज यूजुअल डॉक्टर ये से, और उसकी वाइफ को भी उसने मार डाला था। अब यहाँ पे होता ही है कि बैरन यहाँ पे बताता है कि तुम्हारी बीवी तुम्हारे बच्चे सब मर चुके हैं, अब कुछ नहीं होने वाला है। तभी उसको याद आता है यहाँ पे ड्यूक लेटो को कि उसका दांत है वो एक जहरीला दांत है। वो कहता है मेरे पास आओ। जैसे यहाँ पे लोग उसके पास आते हैं वो तभी अपना दांत दबाता है एंड वो जहरीली गैस उसके मुंह से निकलने लगती है एंड सब लोग धीरे धीरे उस रूम में मरने लगते हैं। लेकिन ऑन the other hand ये सब कुछ फील जेसिका भी कर पा रही है ना, बहुत ज़्यादा दुखी हो रही रहती है कि उसको पता है उसका पति मर रहा है एंड वो कुछ भी नहीं कर सकती है। दोनों के बीच में कुछ कनेक्शन था। डॉक्टर लाइट काइंड्स उस पैलेस के बाहर खड़ी है जो कि फिलहाल तबाह हो चुका है। तभी हम देखते हैं कि पीछे हेलीकॉप्टर में डंकन उतरता है एंड कहता है कि किसी ने हमारे बीच में से हमको धोखा दिया है, कोई एक ट्रेटर है। एंड वो पूछता है कि तुम जानते हो कौन है, ये किसने किया है? तो डॉक्टर लाइट यहाँ पे कहती है कि मुझे इसको बोलने की इजाज़त नहीं है। अब आगे हम देखते हैं कि जितने भी रूम थे, जितनी भी लाशें थी, जब यहाँ पे ड्यूक लेटो ने सबको मारा था अपने गैस के थ्रू, यहाँ पे बहुत सारी लाशें सामने निकल के आती है। लेकिन तभी कुछ दो लोग जो लाशें निकाल रहे थे वो ऊपर देखते हैं कि बैरन लटका पड़ा है ऊपर की तरफ और खांस रहा है। बैरन मतलब जिंदा है, वो बच गया था। पॉल को स्पाइस मिलता है जो कि डॉक्टर you ने उसके लिए बचा के रखा था। वो जैसे ही उस स्पाइस को पकड़ता है वो तभी देखता है सडनली चैनी अगेन उसके साथ खड़ी होती है। एक बहुत बड़ी वॉर हो रही है जिसमें बहुत ही खास योद्धा है वो सबको मार रहा है एंड वो खुद पॉल है। एंड अब पॉल की भी आंखें ब्लू कलर की हो चुकी हैं। एंड तभी पॉल यहाँ पे बताता है कि मैं फ्यूचर देख रहा हूँ, फ्यूचर में वॉर होने वाली है, सब लोग मरने वाले, बहुत खतरनाक वॉर होने वाली है। एंड तभी हम देखते हैं कि ये पॉल वापस अपनी रियलिटी में आता है प्रेजेंट डे में एंड वो जेसिका के ऊपर चिल्लाता है, अपनी मॉम के ऊपर चिल्लाता है, कहता है you did this to me, ये तुमने सब कुछ किया मेरे साथ। लेकिन किस तरीके से जेसिका उसे संभालती है और उसको चुप कराती है। नेक्स्ट मॉर्निंग हम ये देखते हैं कि वो डिसाइड करते हैं अब यहाँ से निकलना है, वो डेजर्ट से निकलते हैं दोनों माँ बेटे। एंड तभी सामने डंकन आते हैं और उनको ढूंढ लेते हैं। एंड डंकन कहते हैं ड्यूक के डेथ के बाद अब आप ही ड्यूक हैं या फिर आप ही मेरे किंग हैं। एंड फिर डंकन उनको रास्ते में पूरी सिचुएशन के बारे में बताते हैं, कहते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ, कैसे हारकोनेंस ने हमला किया, कैसे अब सब कुछ उनके कब्जे के अंडर आ चुका है। डॉक्टर लाइट काइंस उनको आगे जाके अंडरग्राउंड प्लेस में लेके जाती है जहाँ पे हम देखते हैं एक छोटा सा इकोलॉजिकल सिस्टम भी है। एंड यहीं पे हमको सबको पता चलता है कि दरअसल यहाँ पे लोगों ने लालच के चक्कर में इसको डेजर्ट को कभी भी एक प्रॉपर तरीके से यहाँ पे घास वगैरह, मतलब प्रॉपर तरीके से डेजर्ट इसको अवॉइड किया जा सकता था, पर लोगों ने अपने लालच के चक्कर में इसको सिर्फ डेजर्ट ही रहने दिया क्योंकि सबको वहाँ पे स्पाइस चाहिए था।
पॉल बहुत ज़्यादा गुस्से में है और उसको धीरे धीरे यहाँ पे यकीन होने लग गया है कि एम्परर उनके साथ नहीं है, यहाँ पे उन सबके साथ धोखा हुआ है। डॉक्टर लाइट काइन से पूछता है कि क्या तुम उन लोगों के साथ मिली हुई हो, क्या तुम लोग हमारे अगेंस्ट हो? लेकिन अगेन फिर वो यहाँ पे यही बोलती है कि उसको उसके बोलने की इजाज़त नहीं है। आगे पॉल यहाँ पे यही बताता है कि डॉक्टर लाइट काइनिस को कि मैंने तुमको अपने ड्रीम में देखा था। और फिर पॉल ये भी कहता है कि इस जगह को वापस ठीक किया जा सकता है, बस मुझे थोड़े साथ की ज़रूरत है। तभी हम देखते हैं वापस कुछ लोग उन पर हमला करना शुरू करते हैं एंड यहाँ पे फ्रीमैन उनसे लड़ते हैं, डंकन भी उससे लड़ता है। तभी डंकन क्या करता है, पॉल, जेसिका जो कि इसकी मॉम है एंड डॉक्टर लाइट काइंस को वो बंद कर देता है दरवाजे में, कहता है यहाँ से जाओ। उनका दरवाज़ा बंद करता है एंड वो खुद उन सैनिकों से लड़ना शुरू करता है जो अगेंस्ट आर्मी है उसके। अब अगर इस सीन को हम ध्यान से देखेंगे तो ये वही सीन है जो कि उसको सपने में दिखाई दिया था पॉल को, जो स्टार्टिंग में वो बता रहा था कि तुम्हारी कैसे कैसे डेथ होगी, तुम्हारे साथ क्या क्या होने वाला है। तो बेसिकली पॉल यहाँ पे जो भी कुछ फ्यूचर देख रहे हैं वो उसको ड्रीम्स में नजर आता है और ऑब्वियसली वो सब कुछ सच है। पॉल, जेसिका, डॉक्टर लाइट काइंस वहाँ से निकल जाते हैं, पर इस चक्कर में डंकन मारा जाता है सबको बचाने के लिए। अब आगे होता ये है, जेसिका, पॉल और डॉक्टर लाइट काइंस वहाँ से निकलते हैं एंड वो राइट का रास्ता चूज़ करती है, वेयर एज ये दोनों लेफ्ट का रास्ता चूज़ करते हैं। एंड डॉक्टर लाइट काइंस क्या कहती है कि तुमको आगे जाके एक एरोप्लेन मिलेगा एंड रास्ते में तूफान मिल सकता है, तुम यहाँ से निकलो एंड जो भी कुछ यहाँ पे हमला वगैरह हुआ है उसके बारे में पता करती है। अब डॉक्टर लाइट काइनेस यहाँ पे करती है खुद का सैक्रिफाइस। वहाँ पे एक मशीन लगाती है, ऐसे वाइब्रेशन स्टार्ट होती है, रिदमिक वाइब्रेशन। एंड जाहिर सी बात है अगर रिदमिक वाइब्रेशन, रिदमिक साउंड है तो यहाँ पे सैंड वॉर्म आएगा। सैंड वॉर्म धीरे धीरे आना शुरू करता है और यहाँ पे डॉक्टर लाइट काइनेस सबको देखती रहती है। इतने में यहाँ पे पीछे कुछ गार्ड्स आते हैं, कुछ आर्मी वाले आते हैं जो कि हमला करते हैं डॉक्टर लाइट काइनेस पे। एंड यहीं पे सैंड वॉर्म आता है और सबको खाना शुरू कर देता है। वहीं पे बात करें हम पॉल और जेसिका की, तो वो दोनों एक प्लेन में होते हैं एंड उनके बीच में यहाँ पे जो अगेंस्ट जो आर्मी है उनके प्लेन का पीछे हमला कर रहे हैं एंड वहाँ पे किसी के बचने की कोशिश कर रहे हैं और पीछे से सैंड स्टॉर्म भी आ रहा है। तभी हम ये देखते हैं कि पॉल जब अपने प्लेन को फिर हेलीकॉप्टर जब उड़ा रहा था, उसको अगेन एक ड्रीम दिखता है, एक विजन दिखता है, इसमें एक आदमी उसको मोटिवेट कर रहा है एंड यहाँ पे अपना मुंह ढक के दोनों माँ बेटे उस प्लेन को क्रैश होने देते हैं। ऑन the other hand हम देखते हैं यहाँ पे एक छोटी बच्ची है जो कि एक विजन देखती है एंड वो बताती है ग्लॉसू रेबन को, जो कि बारन का नेफ्यू जिसको डेव बटिस्टा ने प्ले किया है, वो बताती है कि दरअसल पॉल जिंदा है। और ग्लॉसू रेबन यहाँ पे कहते हैं कि हम उनका पीछा करेंगे इवन इन तूफान, मतलब सैंडस्टॉर्म में भी हम उनका पीछा करेंगे। और फिलहाल जो विंड की स्पीड है वो है 800 किलोमीटर पर आवर। और यहाँ पे रेबन का ऐसा मानना है कि पॉल मर चुका होगा, उसका पीछा करने की ज़रूरत नहीं है, इतनी तेज़ जो विंड आई है यहाँ पे सब कुछ मर चुके हैं। एंड तभी हम देखते हैं सामने पानी था जिसमें निकलता है बैरन व्लादिमीर। एंड बैरन यहाँ पे कहता है अब मैं नहीं चाहता जो हमारा स्पाइस का प्राइस है वो नीचे जाए, जितना ज़्यादा मैक्सिमम और निकाल सकते हो स्पाइस वो सब कुछ निकालो, उसको रिजर्व करना शुरू करो। आगे हम ये देखते हैं कि जेसिका और पॉल सबको सर्वाइव कर लेते हैं, हेलीकॉप्टर क्रैश भी सर्वाइव कर लेते हैं, उस तूफान को भी सर्वाइव कर लेते हैं एंड वो अपना सूट पहनते हैं जो डेजर्ट में उन्हें काफ़ी ज़्यादा काम आता है। आगे वो तलाश करते हैं फ्रेमेंस की कि कोई भी उनको मिल जाए जो कि उनकी मदद कर सकता है। और पॉल ने इस जगह को भी अपने ड्रीम में देखा था, इसलिए वो नेविगेट ईजी तरीके से कर पा रहा था। इसी ड्रीम में वो फ्यूचर भी देखते हैं जहाँ पे एक बार चैनी और पॉल एक जगह जाएंगे एंड वहाँ पे बर्थ देखेंगे एक माउस का।
वापस प्रेजेंट टाइम में आते हैं तो यहाँ पे हम देखते हैं कि डंकन का दिया हुआ जो पैरा कंपास था, जो कि डिफरेंट कंपास था, सिंस इस प्लानट पे मैग्नेटिक फील्ड मून की भी होती है तो अब एक ऑर्डिनरी कंपास काम नहीं करता है। उसी कंपास की मदद से यहाँ पे वो पहुँचते हैं आगे। और ये कंपास उस टाइम पे काम आया था डंकन के, जब डंकन खुद यहाँ पे 4 हफ्तों के लिए फंस गया था फ्रीमैन के साथ। और उसी के साथ पॉल यहाँ पे अपनी मदर को ये भी एक्सप्लेन करता है कि हमको सैंड वॉर्म से बचने के लिए कैसे सैंड वॉक का इस्तेमाल करना पड़ेगा, हमको टेढ़ा मेढ़ा होकर चलना है ताकि कुछ भी टाइप का रिदम ना बने। सैंड वॉर्म से कितने भी लाख कोशिश कर लें बचने के लिए, लेकिन तब भी देखते हैं सैंड वॉर्म का पीछा करते करते आते हैं एंड उनके बिल्कुल सामने खड़ा होता है, उनको खाने वाला, उनको मारने वाला होता है। यहाँ पॉल और जेसिका बचने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी हम देखते हैं कि सामने आके सैंड वॉर्म चुप हो जाता है, एकदम थम जाता है, वो कुछ नहीं करता एंड वो वापस दूसरी डायरेक्शन में चल जाता है। यहाँ पॉल एक्सप्लेन करता है कि किसी ने पक्का हमको बचाने के लिए एक थम्पर का इस्तेमाल किया है। थम्पर वही वो जो बेसिकली वाइब्रेशन वाली मशीन है जिसके थ्रू सैंड वॉर्म्स अट्रैक्ट होते हैं। और फिर वहाँ से पॉल और जेसिका वहाँ से भाग के निकलते हैं एंड थोड़ा आराम करते हैं। एंड वहीं पे हम देखते हैं कि सामने आते हैं बहुत सारे फ्रीमैन एंड इनमें यहाँ पे जाहिर सी बात है मिलता है स्टिल गार्ड। वो स्टिल गार्ड जो कि फिल्म के बीच में हमने देखा था, जो कि सीज कम्युनिटी का किंग है, जो उनका लीडर है। एंड स्टिल गार्ड यहाँ पे एक्सप्लेन करता है कि पॉल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड वो एक्चुअली मसीहा है एंड इसी वजह से जो उनके ऑपोजिशन में, जो उनके अगेंस्ट आर्मी है, वो पॉल को यहाँ पे मारना चाहते हैं, वेराज फ्रीमैन उसको बचा के रखना चाहते हैं क्योंकि वो उनका प्रोटेक्टर है। स्टिल गार्ड के साथ ये भी कहता है कि जो लड़का है ये तो यंग है, ये तो सीख जाएगा, but the women isn't trained, उसकी एज है, तो यहाँ पे वुमेन को अपने आप को प्रूव करना होगा कि वो हमारे साथ रह सके। एंड यहाँ पे स्टिल गार्ड और जेसिका के बीच में मुकाबला होता है जिसमें जेसिका स्टिल गार्ड को बहुत बुरी तरीके से हरा देती है। उसी गर्दन में अपना चाकू रख देती है एंड चाहती है उसको मार सकती थी वो। उसके बाद जेसिका से भी इंप्रेस होकर स्टिल गार्ड कहता है कि ठीक है, तुम हमारे साथ चल सकते हो एंड मैं प्रॉमिस करता हूँ कि तुम दोनों हमारे साथ सेफ हो। पॉल ने भी ऊपर पहाड़ी के ऊपर से एक बंदूक से निशाना ताना हुआ था स्टिल गार्ड पे कि अगर उसने कुछ भी उल्टी सीधी हरकत करी, उसकी माँ पे हमला करने की कोशिश करी, तो पॉल बंदूक के जरिए उसको मार डालेगा। एंड तभी हम देखते हैं कि साइड में आती है चैनी। चैनी वही जिसको पॉल ने इतने टाइम से अपने सपनों में देखा था। अब यहाँ पे सारे के सारे लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ, लेकिन उन्हीं का एक साथी, फ्रेमन का एक साथी पॉल पे भरोसा नहीं करता है एंड यहाँ पे चैलेंज देता है, कहते हैं अगर इनको हमारे साथ चलना है तो मुझसे लड़ना पड़ेगा। अब होता ये है कि इस लड़ाई से पहले उसको फिर से एक विजन आता है उसके फ्यूचर का, जिसमें देखता है उसकी डेथ हो रही है। तभी चैनी उसका आके चेतावनी देती है, कहती है कि तुम इसे नहीं जीत सकते, बट मैं चाहती हूँ कि तुम एक ऑनर से मरो। उसके बाद मैं भरोसा नहीं करती कि तुम हमारे मसीहा हो। और चैनी उसका अपना वही क्रिस नाइफ देती है जो कि उसको बार बार सपने में आया करता था। अब पॉल और दूसरे फ्रीमैन के बीच में लड़ाई शुरू होती है बहुत भयंकर। यहाँ पॉल उसको बार बार हराने की कोशिश करता है, उसको हरा भी देता है कई बार, लेकिन उससे कहता है कि अब हार मान जाओ, अपना वेपन ड्रॉप कर दो। पर सामने वाले को देखते हैं वो मर जाएगा लेकिन अपना वेपन ड्रॉप नहीं, वो सरेंडर नहीं करेगा। एंड यहाँ पर स्टिल गार्ड बताता है कि जो मुकाबला ख़त्म होता है ये हमेशा किसी की मौत के साथ ख़त्म होता है।
लेकिन अंत में पॉल सामने उसको मार ही डालता है और उसके बाद उसे माफ़ी मांगता है। और अब जितने भी बाकी फ्रीमैन थे वो पॉल को अपना मसीहा समझना शुरू कर चुके हैं। अब आगे होता ही है कि सारे सारे फ्रीमैन तैयार हैं, इनफैक्ट स्टिल गार्ड भी तैयार है कि तुम लोग हमारे साथ चल सकते हो। वही हम बात करें जेसिका की, जेसिका कहती है बस हमको यहाँ से निकलना है, कहीं और जाना है। और पॉल यहाँ पे बताता है अपने फादर का विजन, ड्यूक लेटो का विजन ये था कि वो चाहता था कि ना सिर्फ उनके लोग, ना सिर्फ एम्परर के लोग, बल्कि फ्रीमैन भी सारे के सारे एक्चुअली फ्री रहें, सब लोग आज़ाद रहें। और इस विजन को बरकरार करने में पॉल उनकी मदद करना चाहता है। अब फिल्म का एंड ये होता है कि सारे सारे फ्रीमैन यहाँ पे चलते हुए जा रहे हैं उस आदमी की डेड बॉडी के साथ जिसको भी पॉल ने थोड़ी देर पहले मारा है। एंड सामने हम देखते हैं उसी विजन को जहाँ पे एक बार पॉल ने देखा था कि एक आदमी दरअसल में सैंड वॉर्म की सवारी कर, और चैनी उनसे बोलती है this is only the beginning, ये तो बस शुरुआत है। और यहीं पर देखते हैं पूरा का पूरा कारवां आगे बढ़ता जा रहा है डेजर्ट में, और यहीं पे फिल्म खत्म हो जाती है। तो गाइस ये थी आज की वीडियो, ये था आज का episode. I hope you enjoyed. आपके जो भी कोई थॉट्स हैं इस वीडियो से रिलेटेड वो जाके मुझे कमेंट में बताइए। And please don't forget to subscribe my gaming channel and my vlog channel. दोनों चैनल्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में भी है। अगर आप मेरे साथ Instagram और ट्विटर पर जुड़ना चाहते हैं उसके भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो मेरे यूजर नेम आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते होंगे। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें and always remember you all are super heroes. Life हमेशा अच्छा करिए। Thank you so much, take care, bye.
You wanna be with me tonight. You wanna be with me tonight. So if you wanna be with me tonight.